नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के सबसे लोकप्रिय channel RAS education Adda channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की ये वीडियो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल चौवन सौ अड़तीस पदों की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए एक बार फिर से बहुत ही खास रहने वाली है। दोस्तों आप सभी का एग्जाम बहुत ही अच्छे तरीके से पूर्ण हो गया है और आप सभी के अब बहुत ही अच्छे नंबर भी बन रहे हैं। अब बारी है फिजिकल की। तो फिजिकल देने से पहले दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है, नियमों का पालन करना जरूरी है, जो कि राजस्थान पुलिस विभाग के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी छह पॉइंट्स बताए गए हैं, जो कि फिजिकल से पहले आपको इन छह नियमों का पालन करना बहुत ही ज़रूरी है। शादीशुदा जो स्टूडेंट हैं उनके लिए थोड़े एक्स्ट्रा नियम बनाए गए हैं, उनको भी नियमों का पालन करना पड़ेगा। तो दोस्तों फिजिकल से पहले आपको कौन-कौन से नियमों का पालन करना पड़ेगा, तभी आप फिजिकल के लिए फिट माने जाओगे। चलते हैं राजस्थान पुलिस विभाग के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। देखिए दोस्तों, आपको बता दूं कि जिन स्टूडेंटों ने ये नोटिफिकेशन देख लिया है और फिजिकल देने से पहले जो ये छह नियम पढ़ लिए हैं तो वो ये वीडियो को नहीं देख सकते हैं, लेकिन जिन्होंने नहीं देखा है वो इस वीडियो को पूरी को एक बार ज़रूर देखें। तो एक बार हम जो ये छह नियम बताए गए हैं उनको यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में देख लीजिए, आठवें नंबर पर है नियुक्ति के लिए अयोग्यता। किसी भी ऐसे पुरुष महिला उम्मीदवार को जिसकी एक से अधिक जीवित पत्नी पत्री हो, नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जाएगा। किसी अभ्यर्थी को इस नियम की कार्रवाई से छूट दी जा सकती है यदि सरकार संतुष्ट हो कि ऐसा करने के लिए विशेष अधिकार है। और सेकंड जो पॉइंट है वो आप एक बार देख लीजिए दोस्तों, तो वीडियो लंबी बन जाएगी इसलिए जल्दी बता रहा हूँ। ऐसा कोई भी अभ्यर्थी जिसके दिनांक एक छः दो हज़ार दो को या उसके पश्चात दो से अधिक संतान हो, सेवा में नियुक्ति के लिए बिल्कुल भी पात्र नहीं होगा। दो से अधिक बच्चों वाले किसी भी अभ्यर्थी को नियुक्ति के लिए तब तक निरस्त नहीं समझा जाएगा जब तक कि एक छः दो हज़ार दो को विद्यमान उसके बच्चों की संख्या में बढ़ोतरी नहीं होती है। जहां किसी अभ्यर्थी के पूर्वोत्तर प्रसव से केवल एक बच्चा है, किंतु किसी एक पश्चातवर्ती प्रसव से एक से अधिक बच्चे पैदा होते हैं, वहां बच्चों की कुल संख्या की गणना करते समय इस प्रकार पैदा हुए बच्चे को एक इकाई ही समझा जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बात है कि आपके ये जो एक छः दो हज़ार दो है, इस, इस तारीख तक आपके सिर्फ और सिर्फ दो ही बच्चे होने चाहिए। हाँ, इसमें इस ये भी बता रहा है कि कई जो स्त्री हैं उनके ट्यून्स हो जाते हैं, यानी कि जुड़वा बच्चे हो जाते हैं, एक पहले हो गया और दूसरे नंबर पर ट्यून्स हो गए, यानी कि दो बच्चे एक साथ पैदा हो गए। तो दोस्तों ऐसे बच्चों की तीन संख्या हो गई, तो उनको एक ही समझा जाएगा, यहाँ पर यह बताया गया है। राज्य सरकार के परिपत्र क्रमांक एफ है और दोस्तों यहाँ पर वर्णित कानूनी रूप से किए गए पुनर्विवाह उपरांत जन्मी प्रथम संतान के कारण नियुक्ति के अयोग्य माना जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर भी आप लगा सकते हैं ये अनुमान। और तीसरा है चयनित अभ्यर्थियों के लिए राजस्थान सरकार के परिपत्र इसमें विवाह दिनांक पाँच छः दो हज़ार छः के अनुसार इस परिपत्र के अनुसार दिनांक से राजकीय सेवा में नियुक्ति हेतु विवाह पंजीयन करवाना जरूरी किया गया है। तत्संबंधी प्रमाण पत्र, हाँ दोस्तों इसमें बताया गया कि आपको मैरिड सर्टि अगर आपकी मैरिड हो गई है, शादी हो गई है तो आपको मैरिड सर्टिफिकेट जरूर ही बनवाना चाहिए फिजिकल से पहले। चौथे नंबर का पॉइंट है, किसी भी विवाहित अभ्यर्थी को नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जाएगा यदि उसने अपने विवाह के समय दहेज स्वीकार किया गया तो। ये तो नॉर्मल सी बात है, दहेज आजकल कोई भी नहीं लेता है और लेता है तो दोस्तों उसको भर्ती में स्वीकार नहीं किया जाएगा। और पांचवा पॉइंट है, आयोग्य आयोग भर्ती बोर्ड अथवा अन्य किसी संस्था द्वारा किसी परीक्षा से वंचित किए गए ऐसे आवेदक जिनके वंचित होने की अवधि आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम दिनांक तक समाप्त नहीं हुई है इस परीक्षा में। हाँ दोस्तों, इसमें इस प्रकार से है कि जैसे कि आपने पहले कोई पेपर दिया हो और उसमें आप पर कोई मतलब आप टीपते हुए पाए गए हों या और किसी भी कारणवश आपको बाहर कर दिया गया हो और आपने इस परीक्षा में भाग ले लिया हो तो इससे भी आप वंचित माने जाओगे। छठा and last and final point है, आपराधिक प्रकरणों में लिप्त आपराधिक प्रकरणों के तथ्य छुपाने के कारण नियुक्ति से संबंधित प्रकरण महानिदेशक पुलिस राजस्थान के परिपत्र तेरह सौ दिनांक अट्ठाईस तीन सत्रह में वर्णित निर्देशों के अनुसार एवं पुलिस मुख्यालय स्तर पर गठित समिति के निर्णय उपरांत ही नियुक्ति की कार्रवाई की जाएगी। इस संबंध में राजस्थान पुलिस अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ नवासी के नियमों के तत्कालिक प्रावधान लागू होंगे। दोस्तों, जो अपराधी है, किसी अपराध किया है, किसी कारणवश हिंसक प्रवृत्ति की है, तो ऐसे स्टूडेंटों को भी बिल्कुल भी यहाँ पर जगह नहीं है। जिनके कोई भी किसी भी कारणवश से धारा लगी हुई है, ऐसे विद्यार्थियों को भी यहाँ पर अयोग्य माना जाएगा। तो दोस्तों ये थे छह पॉइंट। ये छह पॉइंट दोस्तों आप अगर आप में एक भी ऐसा पॉइंट है तो वो आप भर्ती के लिए अयोग्य माने जाओगे। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी जो कि फिजिकल से देने से पहले आपको जरूर थी। इसमें एक ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप मैरिड हो तो आपको मैरिड सर्टिफिकेट अभी ही बनवा लेना चाहिए, क्योंकि राजस्थान पुलिस में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो मैरिड हैं और उन्होंने पेपर दिया है। तो दोस्तों आप जल्दी से जल्दी फिजिकल देने से पहले मैरिड सर्टिफिकेट जरूर बनवा लें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।